अगर नाश्ते में कोई ऐसी रेसिपी मिल जाए जो टेस्टी के साथ साथ हेल्दी भी हो तो आज मैं एक ऐसी ही रेसिपी लेकर के आई हूँ, जो कि मुंबई की मोस्ट फेमस रेसिपी है। मुंबई नहीं बल्कि पूरी इंडिया की फेवरेट है ये। और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होती है और टेस्ट का तो कहना ही क्या। वैसे तो मुंबई का vada pav फेमस है, लेकिन मैं vada pav नहीं बना रही हूँ, एक और street food है जो कि मुंबई का ही फेमस है, तो मैं वही बना रही हूँ। और उसके लिए मैं आई थी गार्डन में, तो उसके लिए करी पत्ते की ज़रूरत है, तो मैं ताज़ा ताज़ा करी पत्ता तोड़ करके ले आई हूँ। तो हेलो एवरीवन, मैं Sona awesome food with Sona में आप सभी का स्वागत करती हूँ। तो चलिए जी, करी पत्ता मैंने अच्छे से धो लिए हैं, काफ़ी सारी चीज़ें इसमें लगती हैं, तो सब मैं लेकर के आ गई हूँ। अब मैंने लिया है एक ग्राइंडिंग जार, इसमें खूब सारे करी पत्ते डालेंगे। अच्छा, आज की रेसिपी आप सबको पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, साथ ही साथ चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा दें ताकि हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो इसमें मैंने दो हरी मिर्च, एक इंच अदरक का टुकड़ा, थोड़ा सा जीरा, थोड़ा सा लहसुन दस से बारह और मैंने थोड़ी सी धनिया पत्ती डाली हुई है। इसे हम दरदरा सा एक बार चला लेंगे। तो इस रेसिपी का ये सीक्रेट मसाला होता है जो कि मुंबई में batata vada बनाते हैं ना, तो ये मसाला उसमें ज़रूर से पड़ता है। तो आज मैं बना रही हूँ मुंबई का फेमस batata vada. तो इसके लिए मैंने ये मसाला तैयार कर लिया है। अब मैंने पाँच से सात आलू ले लिए हैं, इन्हें मैंने पहले से बॉयल करके ठंडा कर लिया था। अब मैं इन्हें मैश कर रही हूँ, तो मैं ग्लास से मैश कर रही हूँ ताकि अच्छे से मैश हो जाए। वैसे मेरा मैसर ना टूट गया है, तो वैसे भी जब मैसर होता है तब भी मैं ग्लास से ही करती हूँ। इससे ना एकदम चंक्स नहीं रहते हैं, बहुत अच्छे से मैश हो जाता है। चलिए, आलू तो मैश हो चुके हैं। अब हम इसके लिए एक सीक्रेट चटनी बनाते हैं जो कि batata vada के साथ में बहुत ज़्यादा खाई जाती है, बहुत ही टेस्टी लगती है ये चटनी। तो ऐसे भी आप इसे बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर दस से बारह लहसुन डाले हैं, थोड़ी अदरक डाली हुई है, दो हरी मिर्च डालेंगे और बहुत सारा धनिया पत्ता डालेंगे, पाँच से सात करी पत्ते डालेंगे। अच्छा, मैं ना यहाँ पर मूंगफली भी डालती हूँ दस से बारह दाने। तो थोड़ा सा हमें एक्स्ट्रा चाहिए होगा, तो मैंने यहाँ पर लगभग आधे कप के करीब, उससे भी थोड़ा सा कम मूंगफली, जिसे मैं ड्राई रोस्ट कर लूँगी पहले। वैसे ना batata vada के साथ में ये लोग हरी चटनी और एक लाल सूखी चटनी होती है वो भी देते हैं, तो वो मैंने नहीं बनाई है, वो ना अलग तरीके से बनती है। तो अब मैंने यहाँ पर मूंगफली के दाने डाले हैं, थोड़ा सा नमक डाला है, थोड़ा थोड़ा सा पानी डालकर इसे दो से तीन बार चलाएंगे तो ये बिल्कुल गाढ़ी चटनी बन कर के तैयार हो चुकी है। मूंगफली बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप नहीं डालेंगे तब भी ये चटनी टेस्टी लगेगी, लेकिन मैं थोड़ी सी डालती हूँ ताकि ये अच्छी सी थिक चटनी बन कर के तैयार हो।
तो थोड़े से जो दाने बचे हुए थे उन्हें मैं कूट लूँगी हल्का सा। इसके बाद में जो इसके छिलके अलग हो जाते हैं वो हम हटा लेंगे और इन्हें दरदरा सा कूट करके रख देते हैं, इसकी हमें ज़रूरत आगे पड़ेगी। वैसे तो हर एक स्टेट की एक फ़ेमस रेसिपी होती ही है, तो आप सब कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आप किस स्टेट से हैं और आपके स्टेट की कौन सी फेमस रेसिपी है, तो मैं ज़रूर से बनाऊँगी उसे। तो मैंने यहाँ पर दो कप बेसन ले लिया है और इसमें हम डालेंगे दो चम्मच कॉर्नफ्लोर और थोड़ा सा हींग डालेंगे, थोड़ा सा जीरा डालेंगे, अजवाइन क्रश करके डालेंगे, नमक डाल करके इन्हें पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छा, आप कॉर्नफ्लोर की जगह पर ना चावल का आटा भी दो चम्मच डाल सकते हैं। इससे क्या होता है ना कि जो batata vada बनते हैं वो एकदम क्रिस्पी बन कर के तैयार होते हैं। तो सबसे पहले हम बेसन को मिक्स कर लेते हैं। तो पहले थोड़ा सा पानी डाल करके इसे मिक्स करेंगे। जब ये मिक्स हो जाएगा अच्छे से तब हम और पानी डालेंगे। इसकी जो थिकनेस रहती है वो कुछ इस तरह से होती है, जैसे एक तार जैसा बनता है, आप ऊपर से उठाएंगे ना तो कुछ इस तरीके का तार जैसा बनेगा। मतलब कंसिस्टेंसी बिल्कुल इसी तरीके की होनी चाहिए, ना ज़्यादा गाढ़ा और ना ही ज़्यादा पतला, तभी आपके batata vada बिल्कुल परफेक्ट बनेंगे। अगर आप बहुत ज़्यादा पतला भी कर देते हैं ना तो भी वो फट जाते हैं। तो अब हम एक पैन लेते हैं, इसमें थोड़ा सा ऑयल डालेंगे। ऑयल गर्म हो जाने के बाद हम इसमें वही वाला मसाला डालेंगे जो मैंने बनाया हुआ था और इसे हम थोड़ा सा भूनेंगे। इसमें जो मॉइस्चर वगैरह रहता है ना वो भी ख़त्म हो जाएगा। बस बहुत थोड़ी सी दो चुटकी के करीब हल्दी डालेंगे। इसमें जो थोड़ा सा कलर होता है ना वो हल्का सा ही कलर होता है, आपने देखा होगा, खाया होगा कभी तो। तो अब हम इसमें आलू डालकर इसे एक से डेढ़ मिनट तक अच्छे से भून लेंगे। अच्छा, यही वाला इसमें सीक्रेट जो मसाला होता है ना, इसी से ही ये टेस्टी बनता है। अब इसमें डालेंगे हम मूंगफली जो मैंने कूट करके रखी थी। बस इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो सारी चीज़ें मिक्स हो जाने के बाद में हम इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग और थोड़ी सी लाल मिर्च डालेंगे, धनिया पत्ता डालेंगे। बस इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद में गैस के फ्लेम को बंद कर देते हैं और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। बस ये मसाला हमारा अच्छे से तैयार हो चुका है। अब हम डालेंगे इसमें एक चम्मच चाट मसाला। बस इसे डालने के बाद में मिक्स करेंगे और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं, क्योंकि अभी थोड़ा सा गीला सा होगा ना, जब ये ठंडा हो जाएगा तो थोड़ा सा टाइट हो जाएगा। तो ठंडा होने के बाद में हम इनकी परफेक्ट बॉल्स बना लेंगे इस तरीके से, ना बहुत ज़्यादा बड़ी बनाएंगे ना बहुत ज़्यादा छोटी, जैसे batata vada होते हैं ना बिल्कुल उसी तरीके से। देखिए बॉल्स बिल्कुल बढ़िया सी बन चुकी हैं। और ये जो batata vada होते हैं ना, इन्हीं को बना करके जो vada pav बनाया जाता है चटनी लगा करके, यही वाले बड़े रखे जाते हैं उसमें। तो आप समझ लीजिए कि ये जो batata vada है ना, ये vada pav का छोटा भाई है। तो अब हम इसे सेकने की प्रोसेस में चलते हैं। तो अब हम इसे तेल में सेकेंगे। देखिए आप हाथों से भी सेक सकते हैं, लेकिन जब आप हाथों से सेकेंगे ना तो इसमें एक्स्ट्रा बेसन बहुत ज़्यादा जाता है। तो आप इसी तरीके से चम्मच से ही सेकें।
थोड़ा सा डालेंगे, इसमें डिप करेंगे और किनार पे ले जा कर के एक्सेस जो बेसन रहता है ना उसे हटा देंगे और सारे ही इसमें डाल देंगे। अब देखिए इसमें ज़्यादा एक्स्ट्रा बेसन नहीं गया है। अगर आप यही हाथों से करेंगे ना थोड़ा सा ज़्यादा बेसन चला जाता है। तो पहले 20 से 30 सेकेंड इन्हें टच नहीं करेंगे। जब हल्के से ये फ्राई हो जाएंगे तब हम इन्हें इधर उधर चलाएंगे और इन्हें लगभग पाँच से सात मिनट लगते हैं सेकने में। ये अंदर तक अच्छे से सेकें, इसके लिए मीडियम टू लो फ्लेम पर ही सेकेंगे। तो लीजिए ये batata vada तो बिल्कुल सिक करके तैयार हो चुके हैं और कहीं पे भी फटे नहीं है, ना ही तेल एब्जॉर्ब हुआ है। तो कुछ यही सीक्रेट टिप्स होते हैं जो आप सभी को याद रखने हैं। जैसे कि आपको जो बेसन की कंसिस्टेंसी है ना वो बिल्कुल परफेक्ट रखनी है, ना ज़्यादा गाढ़ी और ना ही ज़्यादा पतली रखनी है। और इन्हें आप स्पून की मदद से ही सेकें। मैंने हाथ से सेक करके देखा हुआ है, उससे सिक तो जाते हैं लेकिन बहुत एक्स्ट्रा बेसन जाता है। तो इसके लिए आप इसी तरीके से सेकें। मैं दूसरा बैच भी सेक रही हूँ, वो भी बिल्कुल परफेक्ट सिकेगा। और जो थोड़ा सा एक्स्ट्रा बेसन जा रहा है वो भी आप ऐसे ही चटनी के साथ खाएंगे, वो भी क्रिस्पी और मज़ेदार लगता है। वैसे तो मैंने मुंबई वाला तो नहीं खाया है, लेकिन वैसे मैंने बाहर खाया हुआ है। घर में भी हम इसे बनाते हैं तो इसकी क्रिस्पनेस दिखाते हैं। देखा, आवाज़ से ही पता चल रहा होगा कितना क्रिस्पी बन कर के तैयार हुआ है। अब इसके बिना तो batata vada का स्वाद ही अधूरा होता है। तो हम यहाँ पर हरी मिर्च को तलेंगे। batata vada के साथ में काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगती है और जब हम खाने के लिए जाते हैं ना तो वो हरी मिर्च खूब सारी देते हैं। देखिए इन्हें थोड़ा सा कट मार के ही तलें, नहीं तो बहुत ज़्यादा ये फटती है ना बहुत तेज़ से, तो फिर ऊपर तेल आ सकता है। तो आज की रेसिपी आप सबको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही अपनी फैमिली एंड फ्रेंड्स में शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।